कोई से शक्ति इन्हें रक्षित कर रही है अवश्यमाता का ही है ये कंदर अथा आत्रे दे सु रक्षित हूँ मैं मुझे शमा करना पुद्ध मैं बचल बद हूँ निरंतर प्रहार करना पड़ा तो करूँगा किम्तू दंडित अवश्य करूँगा इस तुष्ट को दंड़ ऐसी उक्ति का प्रियोग किया है मैंने बालक जिसके सामने तिरी हां शक्ति ठीकी पड़ जाएगी तोड़ा तुमने अपना दंड़ क्योंकि तो शक्ति मेरी रक्षा कर रही है उसे पराजित करने की शम्ता तुमे नहीं किसका कंगन है और कौन सी दिव्य शक्ति इस तुष्ट की रक्षा कर रही है गजानान अपनी विफलता का कारण नहीं समझ पा रहा है किन्तु पारवती पारवती ऐसा क्यों कर रही है आप धन्य है माता आप धन्य है मेरे सुहा की रक्षा के लिए आप इतना बड़ा त्याग करने पर विवश है इन तो ऐसा कर आज आपने दर्शा दिया कि आपके लिए भग की भगती ही सर्वो परी है मैं गोटी-कोटी नमन कर आपका दन्यवाद करती हूँ मा आपका दन्यवाद करती हूँ भगत भगवान से बड़ा होता है स्वामी मैं ये ग्याद करना चाहती हूँ कि भगवान के लिए कौन बड़ा है उनका परिवार या उनका भगत गुमा, भक्त का स्थान सदय भगवान से उचा होता है पार्वती, ये क्या? भक्त भगवान से बड़ा होता है, सत्य है किंतु क्या भगवान द्वारा एक अधर्मी असुर की रक्षा करना था क्या ये उचित है? कुछ भी कर ले, मूर्ख बालक तुम मेरा स्पर्श भी नहीं कर पाओगे कैसे भेदू इस तिव्य सुरक्षा कवच को? प्रणाम पिताश्री पिताश्री, कोई तुरूटी है क्या मेरे प्रयत्न में जिसके कारण बार-बार असभल हो रहा हूँ? नहीं गजानन, इसका कारण कुछ और है मैं समझा नहीं पिताश्री, आप किस कारण की बात कर रहे हैं? अदेको पाप की हैं उन्होंने कि तुम मेरे स्वामी है मा, मेरे स्वामी है उनकी रक्षा करना मेरा धर्म है आपकी भक्तों कर आपको इस प्रकार विवश करने के लिए मुझे शमाग कीजिए मा, मुझे शमाग कीजिए पती व्रता हो न, तो स्तरी का गुण होता है दोश नहीं सुवेनी धन्य है तुम्हारे पती व्रता का भाव जिसके कारण तुमने अपने पती की सुरक्षा को ही सरवो परी रखा उसका ही वर्दान मागा मुझे तुम्हारे इस भाव को तो मैं भी भली भाती समझती हूँ पुत्री उमा मा पुत्र प्रहीम से विचलित होकर माता कहीं इस दंद को रोकना ना भूजाएं अब मादेव इस विकट परिस्तिदी को सुझाएंगे कि तो यदि वो भी माता को समझाने में असफल हुए तो बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा उमा तुम ये क्या कर रही हो मुझे भली भाती ग्यात है कि मैं क्या कर रही है कि तु आप यहाँ क्या कर रहे है ये क्या हुआ है माको वो इतना रूखा व्यावार क्यों कर रही है उमा तुम्हे ग्यात है कि तुम किसकी रक्षा कर रही हो भक्त की भक्ती का सम्माद और उसके सुहाग की रक्षा कर रही है किन्तु ये दुश्ट तो तुम्हारा भक्त नहीं है उमा सकते है स्वामी ये मेरा भक्त नहीं है तो क्या इसी लिए मैं इसकी पत्ती अपनी भक्त सुवेनी को दिया अपना वचन असत्य हो जाने की विवाग के उपरां यदि मेरे सुभाग पर कोई भी संकट छाए तो आप उनकी रक्षा करें तथा सुवे तो क्या भक्त को वर्दान देने से फूर मुझे ये भी ग्यात करना हो का स्वामी कि उसके पती, पत्नी और संबंधी मेरे भक है की नहीं उमा दीपक की जोती का धर्म है उजियारे का साथ देना अंध्यारे को मिटाना इसी परकार हमारा धर्म है बुराई की अंधकार को इस जगत से दूर करना अच्छाई का साथ देकर संसार में अच्छाई के भरकाश को बढ़ावा देना हमारा पुत्र भी वही कर रहा है और तुम उसके इस कारिय में पाधा डाल रही है भक्त की भक्ती सर्वो परी बुराई और अच्छाई के भेच से परे है यदि भक्त बुराई में लिप्त तो उसे अपनी संतान के समान सुपत पिलाना हमारा कर्टब बिला क्यों स्वामी क्या हमारे भक्त को सुधरने का एक अफसर भी प्राप नहीं होना चाहिए अने को पाप करने के पच्छाद भी अपने किये पर कोई गलानी नहीं सा धर्मी पापी को इसे अभी नहीं रोका गया तो ये अपने उपद्रख से संपूर जगत को संकट में डाल देगा इसलिए इसको अफसर देना अधर्म है उमा संसार की रक्षा के हमारे कर्टब बेगे है भिट है रिदे पर आखात लेकर अपने कर्टब्य पर सदैव अडिग रही हूँ मैं इसलिए कर्टब्य बोट करवा कर और अकारे अधन का दोश लगा कर आप मेरा अपमान मत कीजिये स्वामी सर्वता अनुचित है पार्वती तो कुछ समझने के लिए तयार ही नहीं है इस गुष्ट पापी की रक्षा कर रही हूँ मैं क्योंकि भग तो भगवान से बड़ा होता है उचित है न स्वामी पुन्हा पूछती हूँ मैं उत्तर दीजे मुझे भगवान बड़ा होता है या भग पूर्थ में जब मैंने पूछा था तो स्मरण है न प्रभू आपने क्या उत्तर दिया था स्वामी मैं ये ग्याद करना चाहती हूँ कि भगवान के लिए कौन बड़ा है उनका परिवान या उनका भग पूमा भग्त का स्थान सदय भगवान से उचा होता है जगत जन्नी और जगत पिता के अनर्थकारी क्रोथ के जागरू धोने के पूर्वी शान्त करना आतियन तावर्शक है जब तक माता पार्वती मेरी रक्षा कर रही है महादेव भी मेरा कुछ नहीं बिगार तकते आज मैं अपने पूत्र के साथ सत्य और धर्म का साथ देने के लिए खड़ा हूँ और आप हमारा अपने परिवार का विरोध कर रही है क्या ये बात आपको विछलित नहीं करती? विछलित तो मुझे ये कर रहा है स्वामी कि आप सदैव कहते रहते हैं कि परिवार और भक्त में कोई भेद नहीं जगत पिता और जगत माता हैं हम सभी हमारी संताने हैं जिनका कल्यान दायत्व है हमारा पत्र कार्तेक को मुझसे दूर करते समय यही समझाया था ना आपने? कि तू आज कि आज अपने परिवार के नाम पर अपने भक्त के प्रती दायत्व को फूल जाओं मैं परिवार नहीं पारोगि धर्म की रक्षा करने का हमारा कर्तव वे ही सर्वपरी है हमारे लिए इसलिए इस असुर का बचाव कर अधर्म का साथ दे रही हो तुम जब किसी भी दृष्टी से उचित नहीं अनुचित है अधर्म है तो क्या अनेकों बाद जो आपने असुरों को वर्दान दिया वो भी अधर्मी था घोर्ट तब किया था अनुजरों ने तब विवश हो करी मैंने उनको वर्दान दिये थे तो फिर जो मैं कर रही हूँ वो भी अनुचित कैसे हो सकता है स्वामी मेरी भव्त है सुवेनी घोर्ट तब किया है उसने इसलिए मैं भी विवश हूँ ओ तो इसलिए मा इस असूर की रक्षा कर रही है उमा भेंद परस्थित्यों की तुना कर तुम बहुत बड़ी भूल कर रही हो पेरा कहा मान लो लोटा लो अपना कंगन ये आपका निवेदन है या आदेश है प्रभू और ये भी बताने की कृपा करे कि इस समय आप मुझसे मेरे पती के रूप में बात कर रहे हैं या जगत पिता माहादेव के रूप है ये बात आपने क्रोट में क्या करे गे आप माहादेव क्या करेग महेश्वरी अपना कंगन लोटा लीजिये मैं अपने पती के ही आदेश का पालन करूँगी आप सभी अन्य के लिए देवाधी देव होंगे किन्तु उस रूप में आपका मेरे उपस कोई भी अधिकार नहीं आपकी आज्या नहीं सुनूँगी मैं आपकी आज्यान नहीं सुनूँगी आपकी आज्यान नहीं सुनूँगी मा... मा मा तो पिताश्री की सभी बाते अस्विकार कर रही है कर दो ले किसे ले में कर रही है में कर रही कर रहा है कर रही कर रधान है लेक्सारी की साल्ग मैंने अम्बे रूप में अपनी भग सुवेनी को वर्दान दिया था अपने अम्बे रूप में ही मैं अपने वचन की रक्षा भी करूँगी मैं आपको चेतावनी देती हूँ मुझे चुनौती देने का दुसाहस मत कीजिएगा ये कैसा अनर्थ होने जा रहा है उत्तम, अत्य उत्तम, इनके आपस का मन उठाव, इनके सुरक्षा सुनिश्चित करेगा ये कैसी विडमना है ब्रह्मदेव एक और महादेव और बालक गजानल तो दूसरी और देवी पारवती अपने दुर्गारूपन स्थिती अन्यंत्रित हो रही जगत-पिता और जगत-जननी का मतभेद है ये और इन दोनों के टकराओं के मध्धी में है गजानल स्थिती अन्यंत्रित हो नहीं रही है श्रीहरी अन्यंत्रित हो चुकी है हमें शीगर वहां जाकर स्थिती को संभालने का प्रैदने करना चाहिए यदि इन दोनों का टकराव और बढ़ा तो विद्ध्वन्स होगा उससे हम सभी नश्ट हो जाएंगों यदि मैंने अपना कंगन लोटा लिया तो गजानन का दंध उस सुरक्षा कवच को भेद कर मुशिका सुरका वद्ध कर देगा और ये मैं कदापी होने नहीं दूंगी रोना तो और भी विराद रूप धारन कर लिया है और स्थिती भी आन्यंत्रित होती प्रतित हो रही है ये कैसा हट है महेश्वरी का जानन हमारा पुत्र है तुम्हारा पुत्र है और आज तुम उसके विरुद्ध जाकर एक असूर की रक्षा कर रही है क्या धर्म, दायत्व, कर्तव्य बस आपके ही अधिकार शेत्र में है आज मैं अपने भक्त के साथ खड़ी हो गई तो वो आपके लिए हट हो गया क्या आप भूल गए वो शंड जब आपने हमारे पुत्र गजानन का शीश उसके धर से विलक कर दिया था तब मैं भी कह सकती थी कि आप इतना हट क्यों करते हैं महादेव तुम्हें क्या थे ना देवी कि मुशी का सुर्की दुष्ट ताकांत करने के लिए जोचित है उसी का साथ देने के लिए ही गजानन की लिए शील है देवी पार्वती शान्त हो जाई खृपिया अपने क्रोध को शान्त कीजिए आपको क्या था कि गजासुर एक भयानक पापी असुर है अने को स्पाफ किये थे उसने किन्तु उसने तब कर आपका आवाहन किया आपको अपने उदर में समाने के लिए कहा कहो क्या वर्दान चाहिए आप चाहिए भुले नाद मेरे उदर में सदा करिए तो आपने उसको क्या उस्तर दिया स्वामी कि तो आपने उसक्राइब कर आपका बात सवा क्या चाहिए मैं बताती हूँ तब कहा था आपने तथास तू तथास तू देवी शान्त कर अपने आवेश को तुम्हारा पुत्र भी यहाँ है क्या तुम चाहती हो कि वो यह देखे कि उसकी माउस के सनमार को चुनने के कारण इतनी आवेशित हो रही है मैंने अपने पुत्र को ऐसे संसकार दिये है कि वो उचित और अनुचित धर्म अधर्म का भेट भलीभाती समझ सके बचन का महत्व समझने में सक्षम बनाया है उसे मैंने मैं पुना कह रहा हूं देवी जो तुम कर रही हो वो अनुचित है विवश कर रही हो तुम मुझे तुम्हारे विरुद अपने पोत्र की सहाइता करने के लिए जो आपको उचित लगे वो आप कीजिए महादेर के तुम इतना जान लीजिए मुशी का सुर्की और बढ़ने का जो भी प्रैदन करेगा तो उसे सर्व प्रथम मुझसे डखराना पड़ेगा झाल माता ने कालिका और महादेव ने वीर भत्र का रूप धारण कर दिया जिसका बहपा वही हो रहा है महादेव और देवी पार्वती दोनों अपने विक्राल रूप में हैं उनके मद्य संगार्श हुआ तो स्रिष्टी छेन्मे भिंड हो जाएगी कोई शेष नहीं रहेगा पूप झाल में हो जाएगी कोई है कर दो भया ना, कर दो आरा, कर दो जा फार बला ना, कर दो, पारा, वादा, जसैंतुच मादा मादा, भादा, शहन जह हैं पादा बबू, शहन जह हैं भादा यह जो भी हो रहा है अनुचित है मा और पिता श्री में युद्ध नहीं होने दूंगा मा मा पिता श्री आप दोनों मेरे कारण युद्ध मत कीजिए मत भूई ये परिवार की कलं सदय विनाशकारी होती है आपको इसमरण है नपिता श्री मैंने आपके साथ युद्ध किया था तो उसका क्या परिणाम हुआ था एक समस्या है हमारे समक्ष जिसका समाधान मिलकर बात चीत कर ढूणना चाहिए हमें आपसी टकराव का तो एक ही परिणाम है परिवार का विनाश आप तोरों का युद्ध मेरे कारण हो रहा है ना तो माँ पिता श्री लीजे मैं अपना दंथ लोटा लेता हूँ कि माँ अब आप भी अपना कंगन लोटा लीजिए नहीं माते नहीं मैं पुना असुरक्षित हो जाओंगा माते नहीं पुना असुरक्षित हो गया मैं इसके पूर्व की ये संपूर्ण परिवार एक साथ हो जाए मुझे भाग लेना चाहिए असुरक्षित हो जाए व्यर्थ युद्ध करने जा रहे थे आप दोने क्योंकि जिस मुशी का सुर्ख के कारां ये सब हो रहा है उसकी वास्तविक्ता भूड नहीं है आप मुशी का सुर्ख पूर्व में क्रोंच नामक गंधर्व था विलंब होने के कारां क्रोंच तीवर्गती से अपने निवास की और जा रहा था बहुत विलंब हो गया मुझे इंद्रदेव की सवाज से शीग्र निकल ला था मुझे शीग्रता में क्रोंच रिशिवामदेव से तकरा गया जिससे रिशिवर की वर्षों की तपस्या रिशिवर बहुत खोधित हुए और उनोंने क्रोंच को असुर बनने का शाप दे दिया मैं तुम्हें श्राप देता हूँ इस तो मसुर बन जाओगे रिशिवर नहीं, डाल से पैर ठकरा गया और मैं आपपर गिर पड़ा आपकी तपस्या भंग करने की मेरी कोई मंचा नहीं थी रिशिवर शमा रिशिवर शमा रिशिवर शमा शांत होने पर रिशिवर ने शाप को कम करते हुए कहा कि क्रोंच को उसके असुर रूप में भी एक अपसर मिलेगा वो माता पारवती का भक्त होगा और यदि उसने अपनी भक्ती से माता पारवती को प्रसम्मित लिया तो वो रिशीवर के शाप से मुक्त हो जाएगा रिशीवर, रिशीवर असुर रूप में आने पर क्रोंच देवी पार्वती का परमभक्त बन कर सदा उनकी भक्ती में लीन रहने लगा जिससे माता पार्वती ने प्रसंद होकर उसे दर्शन दिये माता ने प्रोंच को बल, प्राक्रम, सत्ता और बुद्धी का वर्दान दिया उसी समय क्रोंच की द्रिष्टी, माता के हाथ में स्तित, अम्रित की कटोरी पर पड़ी जिसे देखकर वो लालच में आकर माता से अम्रित की मांग कर बैठा किन्तु माता ने उससे कहा कि अम्रित मात्र योगिता के अधार पर ही प्राप्द होता है और अभी क्रोंच अम्रित पाने की योगिय नहीं बना था दालच में आकर क्रोंच ने मूशक रूप धारां कर माता के हाथ की कटोरी का अम्रित चोरी से जख लिया माता ने क्रोंधवश उस असुर को रिशी वाहदेव के शाफ से मुद्ध करने के स्थान पर और बड़ा शाफ दे दिया मेरे मना करने पर भी तुमने मूशक रूप करकर अम्रित को चुराया इसलिए मैं तुम्हें ये श्राब देती हूँ आज से तुम मूशक का सुर बन कर चोरी से ही अपना उदर भरोगे इसलिए तुम्हारी अम्रत्यू नहीं होगी समय आने पर मेरे फुत्र गजानन के हाथों तुम्हारा उद्धार हो तुम्हारा उद्धार हो और इस समस्या का हल केवल कजानन के पास है।